नगर निकाय चुनाव को लेकर भाजपा की रण नीती तीसरे इंजन की हो रही तैयारी 2022 नगर निकाय चुनाव को लेकर भाजपा ने रण नीती बना ली है केंडर और राज्य में भाजपा की सरकार है कहा जा रहा है कि यदि नगर निकाय चुनाओं में जीत दर्ज होती है तो इस्थानी इस तर पर भी मजबूती मिलेगी। यदि इसे तीसरा इंजन कहें तो गलत नहीं होगा। भाजपा नीताओं ने कारकरताओं से कहा कि सभी वार्डों में जीत दर्जिकर विकास का तीसरा इंजन जोडने में जुड़ जाएं नगर निकाचनाओं के मुद्दे नजर भाजपा की योज से प्रयागराज में वार्ड इस्तर पर बैठकों का सिल्षला चुरू हो गया है सभी वार्डों में नियुन तम पांच बैठक करने का लक्ष संगठन ने रखा है वार्ड नमबर 21 यानि प्रयागराज सहर के नया पुर्वा में भाजपा महानगर अद्यक्ष गनेज के सरवानी के अधिस्ता में बैठक हुई उन्होंने केंद्र और प्रिदेश की तरफ से चलने वाली योजनाओं की जानकार दी भाजपा कारकरताओं को घर गर जाकर पत्रक बाठने का निर्देश दिया गया है पत्रक में सरकार के कार बताए गए हैं अलग अगवर्ग के लिए चलने वाली योजनाओं की जानकारी भी दी गई है सरकारी योजनाओं की जानकारी कैसे प्राप्त करें उनका लाब कैसे लें इस संबंद में भी जानकारी दी जा रही है पार्टी कारकरता लोगों से मिलकर उनका सायोग भी करेंगे इस मौके पर पूर पारसत भोला तिवारी, सुसीला देवी, राजेश किसरवारी, अरुन सिंग व्यवाड के सभी पदादिकारी मौजुद रहे जो नाम कट गए हैं उन्हें दोबारा मतदाता सुची में जुड़वाएंगे भाजपा के छेत्री उपाद्यक्ष अवदेश गुपता ने बताया कि सभी कारकरताओं और पदादिकारियों को उनके छेत्र में घरों की संख्या आवंटित कर जन संपख करने का निर्देश द रहे हैं उनके मुवाइल नंबर भी कारकरता इकत्र करेंगे मतदाताओं को बूत और भाग संख्या बताने की भी जिम्निदारी दी जा रही है